दिल्ली में हम सब जानते हैं कि कोविड की जो पिछली लहर रही उसके दौरान काफी केसिस बढ़े हॉस्पिटल्स में पेशिंट्स की संख्या बढ़ी और ऑक्सिजन का काफी संकट हुआ ऑक्सिजन की दिल्ली में तो खेर कमी थी आसपास के जो भी श्टेशन्स थे उनकी oxygen divert कर दी गई थी, तो काफी कुछ crisis हुआ, बहुत सारे SOS जनरेट हुए, hospitals परिशान रहे, patients परिशान रहे, इस speech में कुछ मौत की खबरे भी आई, ये भी खबरें से पता चली कि कुछ hospitals में oxygen की कमी की वज़े से death हुए, तो इन सब मामलों को ठीक से handle करते हुए, दिल्ली सरकार ने इलान किया कि अगर किसी hospital में oxygen की कमी की वज़े से death हुई है किसी patient की, तो सरकार उसके परिवार को मुआवजा देगी, 5 लाख रुपए का मुआवजा देने का सरकार ने इलान किया था, इस बारे में court के आदेश भी हुए और court के आदेश पर दिल्ली सरकार ने एक health experts की committee बनाई, medical experts की committee बनाई, जो इस बात की pushटी करेंगे कि, यस ये death oxygen की कमे की वज़े से हुई, hospital से सारा data लेके, सारी जवाँ से सारा data लेके, ये committee surprisingly बड़ा आश्चरी और दुख हो रहा है कि केंद सरकार ने ये committee खारिज करती है, दिल्ली सरकार दिल्ली में oxygen की कमी की वज़े से हुई death पे मुआवजा देने के लिए, उसकी जांच करने के लिए कि अगर कोई है तो oxygen audit committee बनाती है कि oxygen का audit हो, oxygen death audit हो, लेकिन केंद सरकार उस committee को खारिज कर देती है, हम इस समझ नहीं आ रहा कि इसमें केंद सरकार को क्या problem है, और ये committee तो court के intervention के बाद बनाई गया थी, court के भी निर्देश थे इस बारे में, कि इस तरह की intervention होनी चाहिए, मुझे समझ नहीं आ रहा कि केंद सरकार क्यूं बार बार इस तरह के काम करती है, कि कोई भी राजिस सरकार कुछ अच्छा करने की कोशिश करती है, कुछ बहतर करने की कोशिश करती है, तो केवल और केवल उसमें टांग डाने का काम करती है केंद सरकार, पहले तो oxygen के arrangement नहीं कर पाए ठीक से oxygen distribution का भट्टा बिठा दिया अब वो दोर निकला है और एक जिम्मेदार सरकार होने के नाते दिल्ली सरकार चाहती है कि अगर oxygen की वज़े से death हुई है तो ऐसे में परिवार को मौवजा भी मिलना चाहिए और उसकी तस्दीक होनी चाहिए उसकी पुष्टी होनी चाहिए तो इसमें भी केंद सरकार को problem है तो राज्यों के काम में इतनी टांग ड़ाने का शौक केंद सरकार को क्यों है केंद सरकार राज्य सरकारों को काम करने क्यों नहीं दे रही मैं बार बार कहता हूँ कि कोई भी राज है आज बात दिल्ली की नहीं है। जांच होके उनके प्रेवारों को मौवजा मिले तो इसमें केंद सरकार को क्या प्रब्लम है। लेकिन वो कमेटि कारीज कर दी, बहुत गहर जरूरी हस्तक शेप कर रही है केंद सरकार। इस तरह कि हस्तक्षेप की केंद्र सरकार की जरूत नहीं है, मैं केंद्र सरकार से निविदिन करना चाहता हूँ कि राज्य सरकारों के काम में इस तरह से हस्तक्षेप करना बंद करें, कोई राज्य सरकार अगर अपने राज्य के लोगों को मौफ़जा देना चाहती है, इस कि परिवार के किसी व्यक्ति की मौत कोविट की वज़े से ऑक्सिजन की कमी की वज़े से हूइ थो चैन। हो या बचकानी हरके हों पर उत्रे हुए कोई तो कारण हो के सरकार गा कि ये समने सकती पूस कमेटी निल करना चाहता हूंकि इस तरह जंता चाहती है कि उनकी चुनी हुई सरकार उनके लिए कुछ करें सरकार चाहती है किया कमेटी इस बारे में filter करे चीज़ों को, scrutinize करे चीज़ों को. आपको कमेटी बनाने में problem हो रही है. और कमेटी दिली सरकार ने बनाई है, health expert की कमेटी बनाई है. तो मैं निविदन करना चाहता हूँ के अंक सरकार से की इस तरह की तक्षेप ना करें और राज सरकारों को काम करने दें